है गाईस जब हम यूटूब पर कोई वीडियो देखते हैं तो वीडियो में किस टॉपिक के रिलेटेड बात की गई है वो जानने के लिए हम वो वीडियो के नीचे दिये गए हुए डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करते हैं वैसे ही हम जब कोई चैनल विजिट करते हैं तो वो चैनल में किस टॉपिक के रिलेटेड वीडियो बताए जाते हैं किस टॉपिक के रिलेटेड बात की जाती है वो जानने के लिए हम चैनल का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करते हैं तो ये चैनल का डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं वो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हेलो दोस्तो मेरा नाम है अनस और आप देख रहे हैं टेकनिकल गाइस तो चलिए वीडियो की वार आगे बढ़ते हैं सबसे पहले आपको आपका यूटूब ओपन कर लेना है और उसके बाद में आपको एकाउंट पर क्लिक करके आपके चैनल पर चले जाना है यानि कि आपको यहाँ पर यूर चैनल पर क्लिक करना है जैसे आप यूर चैनल पर क्लिक करोगे तो आप आपके चैनल पर पहुंच उसके बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो उसके आपके सामने आ जागे उसके बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करने ना है जो अबाउट में हमारी डिस्क्रिप्शन बताई जाती है और यहां पर मैंने पहले से ही मेरा जो चैनल का description है वो लिखा हुआ है, लेकिन आपको लिखना हो तो यहां पर आपको egy edit का option मिलेगा, जहां पर आपको ख्लिक कर लेना है, जैसे यह आप एड़ी पर क्लिक करोगे तो आपके सामने description का जो आपने लिखा हुआ था वो ऐसे आ और यहां पर आपको कर्सर दिखाई देखा कि और यहां पर बताए जा रहा है कि आपका डिस्क्रिप्शन एड करना चारते हो तो आपका डिस्क्रिप्शन एड कर सकते हो तो आपको यहां पर आपका description एड़ कर लेना है और description ऐसा ही एड़ करना है कि जो आप आपके वीडियो पर आपके चैनल पर जो वीडियो बनाते है वो बताते हो वो ही description में लिखना है उसके अलावा कोई चीज आपको लिखनी नहीं है और डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद में आपको यहाँ पर done पर क्लिक करने ना है जैसे आप done पर क्लिक करोगे तो आपका जो चैनल का अपने description लिखा है वो save हो जाएगा और कोई भी आकर आपका चैनल विसिट करेगा तो about section में जाएगा तो आपका channel का description उसको साब साब दिखाई देगा तो आपको वीडियो के लिए description एड़ करना आपको आ गया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और आपके जो YouTube पर दोस्त है उनको भी share करें ताकि उनको भी आए के channel का description कैसे लिखते है